नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल brain booster 24 M में। दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आपका इतना सपोर्ट करने के लिए। जैसा कि हमारा न्यू चैनल है और आप लोग हमें सपोर्ट कर रहे हैं तो आप सभी का बहुत बहुत तहे दिल से हम धन्यवाद करना चाहेंगे। और उसके साथ में दोस्तों आप लोगों को बिल्कुल भी ये सोचने की ज़रूरत नहीं है या आवश्यकता नहीं है कि भाई नया चैनल है, पता नहीं कैसा पढ़ाया होगा या क्या हमें बता रहे हैं। तो बेफिक्र रहिए आप, बिल्कुल मैं खुद एक एडवोकेट हूँ, आपको अच्छी तरीके से ही पढ़ाऊँगा, ये नहीं कि आपको कुछ भी या उल्टा सीधा बता दिया। ठीक है दोस्तों, तो आप बिल्कुल भी इस विषय में तो आप बेफिक्र रहें। और आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है यह कंप्यूटर की है। कंप्यूटर के top 100 प्रश्न आज हम करने वाले हैं। इसमें केवल हम क्या करेंगे, आज केवल हम एमसीक्यू करेंगे। एमसीक्यू आपको top 100 एमसीक्यू बताए जाएंगे और उनके आंसर आपको बताए जाएंगे। उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। देखिए दोस्तों, मैं एक बात आपसे ज़रूर बोलना चाहूँगा कि आप मेरी वीडियो पर आए हो तो जाहिर सी बात है, देखिए आप सीखने के लिए आए हैं तो मेरी कोशिश यही है कि मैं आपको कुछ ना कुछ अच्छे से अच्छा सिखाऊं। बस मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ, देखिए आप लोग वीडियो देखोगे तभी आप लोग कुछ क्वेश्चन समझ पाओगे, कुछ क्वेश्चन अपनी मेमोरी में रख पाओगे और वही प्रश्न फिर आपके आगे काम आएंगे। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको वीडियो को देखना है, आप देखोगे तभी सीखोगे। और आपका उद्देश्य क्या है, सीखना ही है, और सीखोगे तभी आप एग्जाम्स में अच्छा कर पाओगे। तो आज आपको क्या करना है, आज आप जितना कर सकते हो तो आप उतना कीजिए। और एक बात मैं आपसे कहूँ, जो जो नए यूट्यूबर्स होते हैं ना, जो नए क्रिएटर्स होते हैं, नए टीचर्स हैं, यूट्यूब्स पर आए हैं और पढ़ा रहे हैं, तो कोई भी आदमी ये नहीं चाहेगा कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उन्हें मैं कुछ गलत बताऊं या कुछ ऐसा वैसा बताऊं। नया यूट्यूबर यही कोशिश करता है कि मैं अच्छे से अच्छा कंटेंट लेकर आऊँ ताकि जो व्यूज़ हैं वो हमारे चैनल पर आए, वो सीखे। ठीक है, आप सीखोगे तभी हमें कुछ फ़ायदा होगा। दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग मुझे जरूर सपोर्ट करोगे, तो एक लाइक तो आप जरूर करें, साथ में आप सब्सक्राइब भी जरूर कर लें यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आखिर कंप्यूटर क्या है। What is computer. ठीक है, कंप्यूटर क्या है? Computer is an electronic device. एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है कंप्यूटर, जो रो डेटा को इनपुट के रूप में स्वीकार करता है और इसे प्रोसेस करके आउटपुट प्रदान करता है। दोस्तों देखिए, आप लोग कंप्यूटर में कुछ भी काम करते हो, सपोज कीजिए आप कंप्यूटर में कैलकुलेशन कर रहे हो, आपने वहां पर टाइप किया टू प्लस टू कितना है, आपने वहां पर डाला टू प्लस टू कितना है, तो ये आपको रिजल्ट क्या देगा, फोर। ये इस चीज को प्रोसेस करता है तब आपको रिजल्ट प्रदान करता है, इसको बोलते हैं कंप्यूटर। ठीक, तो ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो आपके जो डाटा है इसे इनपुट के रूप में स्वीकार करता है और फिर प्रोसेस करने के बाद आपको आउटपुट प्रदान करता है, इसी को कंप्यूटर कहा जाता है। चलिए अब 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखते हैं। आपको वीडियो छोड़नी नहीं है, मैं आपसे बार बार एक ही देखिए, मैं आपसे ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप लाइक कीजिए, चलिए आपकी मर्जी है, लाइक करना चाहोगे कर दीजिएगा, नहीं करना चाहोगे मत कीजिएगा। आप सब्सक्राइब करना चाहोगे वो भी आपकी मर्जी है, और अपने किसी दोस्त के पास शेयर करना चाहोगे वो भी आपकी मर्जी है कि आप करना चाहोगे। लेकिन मेरी एक बात मान लीजिए कि आप वीडियो को जरूर देखें, देखोगे तभी कुछ सीखोगे और सीखोगे तभी एग्जाम में कुछ कर पाओगे। मेरा उद्देश्य केवल इतना ही है कि आप एग्जाम्स में अच्छे नंबर लेके आएँ और मैं आपके लिए ऐसा कुछ करूँ। चलिए प्रश्न नंबर एक है, किसी भी कंप्यूटर सिस्टम का दिमाग होता है, यानी कि मतलब कहने का नहीं कि कंप्यूटर का दिमाग किसको कहा जाता है, ठीक है। C U, A L U, memory और सी पी यू। देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर डी है नीचे दिया भी हुआ है, ऑप्शन नंबर जो डी है सी पी यू, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है या कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है। बहुत बार पूछा जाता है कि आखिर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क है किसे कहा जाता है, तो आप क्या कहेंगे? C P U. दूसरा प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक प्रारूप में पुस्तकों को क्या कहा जाता है? दोस्तों सीपीयू जानते हैं आप लोग क्या होते हैं? सीपीयू कंप्यूटर के पास नीचे एक डब्बा सा रखा हुआ होता है ना, उसको बोलते हैं सीपीयू। इलेक्ट्रॉनिक प्रारूपों में पुस्तकों को क्या कहा जाता है? यानी कि जो आप ऑनलाइन पीडीएफ जो आप पढ़ते हैं, ऑनलाइन बुक्स जो आप पढ़ते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो आप क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं ई बुक्स। ई बुक्स उन्हें कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी है, ये करेक्ट हो जाएगा। जो ऑनलाइन किताबें आप लोग परचेज करते हैं, जैसे गूगल से किया, अमेजन से किया, तो उसको ई बुक्स कहा जाता है। प्रश्न नंबर तीन, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आपको जरूर देखना है। कौन सा ईमेल क्लाइंट नहीं है? देखिए email client Google, Yahoo, Gmail या फिर रेडिफ, इनमें से जो ऑप्शन नंबर ए है ये आपका आंसर हो जाएगा। ये क्या है? ईमेल क्लाइंट नहीं है। अब आप सोच रहे हो कि यार ईमेल क्लाइंट क्या है? दोस्तों आपने जीमेल देखा है, Gmail dot com, Yahoo dot com, ठीक है, रेडिफ डॉट कॉम भी आपने देखा है। क्या आपने कभी गूगल देखा है कहीं पर लिखा हुआ गूगल? नहीं, गूगल का ईमेल नहीं होता है कोई भी। आप देखना किसी के पीछे जैसे जीमेल लिखा हुआ होता है, मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल देकर बताऊं, जैसे ऐसे लिखते हैं I P S at the rate Gmail dot com, Gmail dot com. क्या आपने कहीं पर इस जीमेल की जगह गूगल लिखा हुआ देखा है? गूगल डॉट कॉम नहीं देखा होगा। तो ये क्या है? ये ईमेल क्लाइंट नहीं है। चलिए प्रश्न नंबर चार, W W dot Google dot com किसका उदाहरण है? तो ये क्या है? देखिए ये ऐसा लिखा हुआ है, तो ये क्या है? ये एक यूआरएल है, uniform resource locator, uniform URL. इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, आप समझ सकते हैं, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। और ये एक यूआरएल है, ये ईमेल का क्लाइंट नहीं है। मैं आपको अभी बोल रहा हूँ, कभी आप सोचो यार यहाँ पर ये हमने गूगल डॉट कॉम लिखा हुआ देख लिया, लेकिन नहीं, ये क्या है? ये ईमेल क्लाइंट नहीं है, ये केवल एक यूआरएल है।
कंप्यूटर को दिए निर्देशों के समूह को क्या कहा जाता है? ठीक है, कंप्यूटर के जो इंस्ट्रक्शन होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? उसको बोला जाता है प्रोग्राम। कंप्यूटर को दिए गए जो निर्देश हैं उन निर्देशों का जो समूह है, यानी कि पूरा का पूरा जो समूह होगा उसे कहा जाएगा प्रोग्राम। कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर है option number C, Charles Babbage को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। एंड्रॉइड का पहला संस्करण है, यानी कि एंड्रॉइड जब आया था तो उसका पहला संस्करण क्या था? उसका पहला संस्करण है 1.0, ऑप्शन नंबर ए। सीपीयू से कंप्यूटर के परिधीय उपकरणों में डेटा का स्थानांतरण किसके माध्यम से किया जाता है? सीपीयू से कंप्यूटर के परिधीय उपकरणों में, यह आपको याद रखना है, जो पेरिफेरल डिवाइसेज होती हैं, ठीक है, आप इसे चाहे भूल जाए लेकिन आपको क्या याद रखना है, इनपुट और आउटपुट जो प्रदान करती है उसको पेरिफेरल डिवाइस कहा जाता है। तो जो पेरिफेरल डिवाइसेज हैं, सीपीयू से कंप्यूटर के पेरिफेरल डिवाइसेज में डेटा का स्थानांतरण जो होता है वह इंटरफेस के जरिए होता है। तो ये आपको याद रखनी है, आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट, ये होता है इंटरफेस के माध्यम से। कौन सी वस्तु लोकल एरिया नेटवर्क में प्रयोग में नहीं की जाती? Local area network LAN, interface card, cable, computer या फिर मोडेम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वो क्या है? Option number C, modem, computer. ठीक है, कंप्यूटर इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 10, एक प्रकार का सॉफ्टवेयर जिसका प्रयोग प्रयोक्ता यूजर की सहायता के लिए होता है, तो आप इसे क्या कहेंगे? Application software. एक प्रकार का सॉफ्टवेयर होता है जिसका प्रयोग प्रयोक्ता की सहायता, यानी प्रयोक्ता मतलब जो यूज करता है, यूजर की सहायता के लिए होता है। तो यूजर की सहायता के लिए क्या होता है, जो एप्लीकेशन जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं ये यूजर की सहायता के लिए ही होते हैं। वाईफाई की फुल फॉर्म क्या है? तो वायरलेस फिडेलिटी इसकी फुल फॉर्म है। ये प्रश्न पूछा गया है कई बार, अभी ट्रिपल सी का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी ये प्रश्न पूछा गया था कि वाईफाई की फुल फॉर्म क्या होती है, तो आप क्या कहेंगे? Wireless fidelity, option number D. एक प्रकार के सॉफ्टवेयर जिनका उपयोग निःशुल्क किया जा सकता है, ठीक है, तो ये क्या है, इनको बोला जाता है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। इनको आप निःशुल्क उपयोग इनका कर सकते हैं, ठीक है। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर जो होते हैं इनका प्रयोग आप बिल्कुल निःशुल्क कर सकते हैं, किसी प्रकार का कोई भी चार्ज नहीं है। एम कॉमर्स क्या है? एम कॉमर्स, देखिए प्रश्न पूछा जा सकता है कि एम कॉमर्स क्या है, तो आप क्या कहेंगे, जो मोबाइल कॉमर्स है उसी को बोलते हैं एम कॉमर्स, यानी कि मोबाइल के जरिए जो खरीद बिक्री की जाती है, जो व्यापार वाणिज्य किया जाता है उसको एम कॉमर्स कहा जाता है। ऐसा भी पूछा जा सकता है कि एम कॉमर्स में एम क्या है, और वहां पर आपको दे दिया जाएगा मल्टीमीडिया, मोबाइल, ठीक है, या आपको कुछ और दे दिया जाएगा, तो आप क्या कहेंगे, ये क्या है, मोबाइल कॉमर्स है।
नेक्स्ट, एंड्रॉयड निष्पादन योग्य फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? ठीक है, जो एंड्रॉयड निष्पादन योग्य फाइल होती है उसका क्या एक्सटेंशन होता है, यानी कि उसकी पहचान क्या होती है, तो क्या बोलते हैं उसको? बोला जाता है APK। आप देखते हैं जब आप कोई फाइल डाउनलोड करते हैं तो उसके सामने लिखा हुआ आता है APK। यदि आपको नहीं दिखा तो आपकी बार जब किसी आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करोगे तो देखना उसके पीछे APK लिखा हुआ आता है, तो वो क्या होगा, एंड्रॉइड निष्पादन योग्य एक फाइल का एक्सटेंशन होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी APK। मॉडेम का आविष्कार किसने किया? ठीक है, जो मॉडेम होता है उसका आविष्कार किसने किया था? इसका जो आविष्कार किया था AT&T इंफॉर्मेशन सिस्टम्स ने। निम्नलिखित में से कौन सा GUI का उदाहरण है? ठीक है, तो GUI का उदाहरण कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एंड्रॉइड क्या है? GUI का उदाहरण है। GUI ग्राफिक यूजर इंटरफेस, इसकी फुल फॉर्म होती है ग्राफिक यूजर इंटरफेस, ये भी आपको पता होना चाहिए। GUI की full form graphic user interface और यह एंड्रॉइड का एक उदाहरण है। ऑपरेटिंग सिस्टम किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है आपका, जो आपका OS होता है, ये किस प्रकार का है? तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। आपका जो OS है यह एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। पूरी तरह से परस्पर जुड़े नेटवर्क टोपोलॉजी का वैकल्पिक नाम है। ठीक, तो इसको क्या बोला जाता है? मैश। पूरी तरह से परस्पर जुड़े नेटवर्क टोपोलॉजी का वैकल्पिक जो नाम है उसे क्या कहा जाएगा? मैश उसे कहा जाता है। व्हाट्सएप किसका एक उदाहरण है? निम्नलिखित में से, एक सेकंड, व्हाट्सएप किसका एक उदाहरण है? तो देखिए जो व्हाट्सएप है इसका जो ऑप्शन नंबर डी है बिल्कुल सही है, दो और तीन, यानी कि जो आपका व्हाट्सएप है वो एक एप्लीकेशन है, यानी कि आप उसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरी बात, यह एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। क्या व्हाट्सएप जब आप इस्तेमाल करते हो तो किसी को पैसे देते हो? नहीं। क्या निःशुल्क आप इसका इस्तेमाल करते हो? तो आप अच्छे तरीके से अब आप समझ गए होंगे कि ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर क्या होता है। ठीक है दोस्तों, बाहर से जो एप्लीकेशन आप लोग अपने फोन में इंस्टॉल करते हैं उन्हें कहा जाता है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर अधिक उपयोगी है? तो जो स्टेटिक्स का आप यदि काम कर रहे हैं, यदि सांख्यिकी की आप काम कर रहे हैं तो आपको स्प्रेडशीट बनानी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, वहां पर आपको इसका इस्तेमाल करना पड़ता है। नेक्स्ट देखिए, ग्रुपवेयर क्या है? तो ग्रुपवेयर एक सॉफ्टवेयर है। ग्रुपवेयर क्या है? एक सॉफ्टवेयर है। निम्नलिखित में से कौन सा इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? कीबोर्ड, माउस, स्कैनर। ठीक है, ये क्या है? इन सभी के सभी इनपुट डिवाइस के एग्जाम्पल है।
इनपुट डिवाइस, चलिए इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस क्या आप लोग जानते हैं? प्लॉटर क्या है? प्लॉटर आउटपुट डिवाइस है, ठीक, यानी कि जिससे हमें बाहर रिजल्ट प्राप्त होता है उसको हम आउटपुट बोलते हैं, और जिस चीज़ के इस्तेमाल से हमारे कंप्यूटर में इंफॉर्मेशन जाती है उसको हम इनपुट बोलते हैं। देखिए मैं आपको आसानी भाषा में समझाऊं, बार कोड देखिए आप लोग, बार कोड रीडर, ये क्या है? बार कोड रीडर एक इनपुट डिवाइस है। आपने देखा होगा जब भी आप बार कोड को स्कैन करते हैं, अब बार कोड कहाँ रखा हुआ है? बाहर है, लेकिन जैसे ही आप उससे रीडर से स्कैन करोगे तो तुरंत कहाँ चला जाएगा? आपके कंप्यूटर में चला जाएगा। तो ये क्या हुआ? इनपुट। अब माउस का इस्तेमाल देखिए, माउस बाहर रखा हुआ है लेकिन आप काम कहाँ कर रहे हैं? कंप्यूटर के अंदर कर रहे हैं, तो ये क्या है? इनपुट डिवाइस है। आप जॉयस्टिक देखिए, जॉयस्टिक गेम वगैरह खेलते हैं, लाइट पेन देखिए, जिसका इस्तेमाल जो हमारे हाथ में हो या बाहर होता है, लेकिन हम उससे अंदर कंप्यूटर के अंदर काम करते हैं, उसको इनपुट डिवाइस कहा जाता है। आप इस आसान भाषा में समझिए, ठीक है। प्रिंटर क्या है? देखिए, क्या प्रिंटर से प्रिंटर के अंदर कुछ काम होता है? नहीं, प्रिंटर से हमें रिजल्ट मिलता है। आप किसी चीज़ को स्कैन करेंगे या एक तरीके से आप देखिए फोटोकॉपी जब आप निकालते हो तो वो किस चीज़ का काम करता है? फिर वह एक आउटपुट डिवाइस की तरह काम करता है। चलिए एक बात और यहाँ पर देखिए, चलिए ये देखिए प्रश्न नंबर तेईस है, मेमोरी में केबी का पूरा नाम क्या है? यानी कि जो केबी होती है, आपने लिखा हुआ देखा होगा one K B, two K B, three K B, ठीक। तो इसको क्या कहा जाता है, इसका पूरा नाम क्या है ये आपको बताना है। तो इसका जो पूरा नाम है वह किलोबाइट है, किलोबाइट। केबी के बाद एमबी, एमबी के बाद जीबी, ये आपको याद रखना है। और ये कितनी होती है? ठीक है, एक हज़ार चौबीस केबी मिलकर एक एमबी बनाती है, एक हज़ार चौबीस एमबी मिलकर एक जीबी बनाती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। एक सेकेंड, चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन वोलेटाइल मेमोरी का उदाहरण है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, वोलेटाइल मेमोरी और नॉन वोलेटाइल मेमोरी। आप एक याद कर लीजिए कि कौन सा वोलेटाइल मेमोरी का उदाहरण है। तो ये क्या है? जो रैम है आपकी, रैम, यह एक वोलेटाइल मेमोरी का उदाहरण है, ठीक है। और जो रोम होती है यह non volatile non volatile memory होती है। तो आपको क्या याद रखना है, जो रैम है आर ए एम, ठीक है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये क्या है आपकी वोलेटाइल मेमोरी है। लॉगिन नेम तथा पासवर्ड के सत्यापन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो इसको क्या बोलते हैं? ऑथेंटिकेशन। जब आप किसी का लॉगिन नेम मांगते हैं या पासवर्ड मांगते हैं तो उसका जो सत्यापन किया जाता है उस प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? उसे कहा जाता है ऑथेंटिकेशन। देखिए यहाँ से पार्ट बी शुरू होता है। ये टॉप 25 प्रश्न थे, ये मुझे एक वेबसाइट से मिले तो काफी अच्छे प्रश्न मुझे लगे, इसलिए मैंने लिए। अब इसके बाद में हम कुछ कंप्यूटर देखते, कंप्यूटर के प्रश्न देखते हैं।
कंप्यूटर विज्ञान के जनक कौन है, ये हम बता चुके हैं, चार्ल्स बेबेज हैं। कंप्यूटर में प्रोसेसिंग यूनिट क्या है? तो जो सीपीयू होता है, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट इसको बोला जाता है। यह कंप्यूटर में प्रोसेस करने का काम करता है। क्या क्या होता है इसमें? अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, ठीक है, इसके बाद आपका <coughs> ठीक है, जो सीपीयू है कंप्यूटर में प्रोसेसिंग की यूनिट है सीपीयू। किस प्रकार के कंप्यूटर में डेटा को असतत संकेतों के रूप में दर्शाया जाता है? जो डिजिटल कंप्यूटर होते हैं आपके, इसमें जो डेटा है उसको असतत संकेतों के रूप में दर्शाया जाता है। आईएसपी, ठीक है, आईएसपी, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है internet service provider. ISP internet service provider. उस एप्लीकेशन प्रोग्राम का नाम क्या है जो उपयोगकर्ता की जानकारी एकत्र करता है और इसे इंटरनेट के माध्यम से किसी को भेजता है? तो आप क्या कहेंगे? स्पाई बॉट। स्पाई बॉट इसका नाम है। नेक्स्ट देखिए, मापने और गिनने दोनों को मिलाने वाले कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? मापने और गिनने दोनों को मिलाने वाले कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है हाइब्रिड कंप्यूटर। फोर्ट्रान क्या है? फोर्ट्रान फॉर्मूला ट्रांजैक्शन, ठीक है, क्या है? फोरट्रान फार्मूला ट्रांजैक्शन ट्रांसलेशन आप इसे कह सकते हैं, ट्रांसलेशन ये एक लैंग्वेज है, ठीक है, फोरट्रान। रन टाइम पर लाइन दर लाइन प्रोग्राम का अनुवाद और निष्पादन कौन करता है? तो यह करता है इंटरप्रेटर, ठीक है। रन टाइम पर लाइन दर लाइन यानी कि लाइन बाय लाइन, ये लाइन से इंटरप्रेटर क्या काम करता है? ये अनुवाद का कार्य करता है, अनुवाद, ठीक है। <coughs> क्या है? इंटरप्रेटर। पूरे प्रोग्राम को मशीनी भाषा में कौन परिवर्तित करता है? जो कंपाइलर है, ये पूरे के पूरे परिवार जो आपका प्रोग्राम है उसे मशीनी भाषा में परिवर्तित कर देता है, इसे कहा जाता है कंपाइलर। पर्सनल कंप्यूटर के जनक कौन है? एडवर्ड रॉबर्ट। एडवर्ड रॉबर्ट जो है वह पर्सनल कंप्यूटर के जनक है। डबल ई पीरोम, ठीक है, ये क्या है? Electronic erasable programmable read only memory, आप इसे ऐसे पढ़ सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिकल इरेजेबल, यानी कि इरेजेबल क्या मतलब, मतलब क्या है कि आप इसके ऊपर जो लिखोगे उसे आप आसानी से मिटा भी सकते हो। पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर किसने विकसित किया था? तो ये किया था जेवी अतनसॉफ ने। जेवी अतनसॉफ ने पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर विकसित किया था। नेक्स्ट है, कौन सी प्रोग्रामिंग भाषाओं को निम्न स्तरीय भाषाओं के रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो जो असेंबली लैंग्वेज है, इन प्रोग्रामिंग भाषाओं को निम्न स्तरीय भाषाओं के रूप में वर्गीकृत किया गया है। पहला वेब ब्राउजर क्या है? तो जो पहला वेब ब्राउजर है वह मोजैक है, ठीक है, मोजैक। वेबसाइट के प्रथम पृष्ठ को क्या बोला जाता है? तो वेबसाइट का जो प्रथम पृष्ठ होता है उसको होम पेज बोलते हैं। आई बी एम, ठीक है, I B M inter international business machine, America की कंपनी है आई बी एम।
ऑफिस लैन जो भौगोलिक रूप से बड़े पैमाने पर बिखरे हुए हैं को किसके द्वारा जोड़ा जाता है? तो जो वैन है, वैन का मतलब wide area network, WAN W A N, wide area network के जरिए जोड़ा जाता है। ये क्या है? सपोज कीजिए एक बिल्डिंग यहाँ पर है, एक बिल्डिंग यहाँ पर है, इन दोनों कंप्यूटर को आपस में जोड़ना हो तो आप क्या करेंगे? आप वैन का इस्तेमाल करेंगे, वाइड एरिया नेटवर्क का इस्तेमाल करेंगे। एक कम्युनिकेशन चैनल पर एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फाइल की कॉपी ले जाने को क्या कहा जाता है? तो उसको बोलते हैं फाइल ट्रांसफर करना। ठीक है, देखिए इसने पूरी फाइल की कॉपी करने को कहा है, फाइल की आप कॉपी करेंगे तो फाइल समझ लो आप फाइल ट्रांसफर की है आपने। स्वचालित संगठनों में किस बड़े ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग सिस्टम का उपयोग करते हैं? तो इसको क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है बैच प्रोसेसिंग। MICR का मतलब क्या है? मैग्नेटिक इंक करेक्टर रीडर। ठीक है, मैग्नेटिक इंक करेक्टर रीडर ये आपका अधिकतर बैंकों में इस्तेमाल किया जाता है। बैंक के ऊपर जो चेक होते हैं, चेक उसे पढ़ने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं MICR का, मैग्नेटिक इंक करेक्टर रीडर। रिको या आप रिकॉग्निशन भी कह सकते हैं या कहीं कहीं रीडर भी लिखा हुआ मिलता है। पहले इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का नाम, तो जो पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर है उसका नाम है ENIAC. A S C double I coding system में विभिन्न वर्गों की संख्या कितनी है? तो क्या आप क्या कहेंगे? 1024 इसके विभिन्न वर्गों की संख्या होती है। MSIC का क्या मतलब है? Medium scale integrated circuit, medium scale integrated circuit इसका पूरा नाम है। कोड की स्क्रैम्बलिंग को क्या कहा जाता है? तो जो कोड की स्क्रैम्बलिंग है उसे इनकोडिंग करना कहा जाता है। पहले कंप्यूटरों को किसका उपयोग करके प्रोग्राम किया गया था? जो पहले कंप्यूटर थे उसे मशीनी भाषा में प्रोग्राम उसे किया गया था। कंप्यूटर प्रोग्राम में एक दोष जो इसे सही ढंग से काम करने से रोकता है उसे क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं वर्म। ठीक है, वर्म जो कंप्यूटर को सही ढंग से कार्य करने से रोकता है, यानी कि आप बोल देते हो कि भाई इसमें कोई वायरस आ गया है, ठीक है, इसे वर्म ही कहा जाता है। कौन सा बटन अपर स्केल और लोअर स्केल में अक्षर और प्रतीकों की संख्या को बनाता है? तो ये क्या है? शिफ्ट है। ये एक बटन है जो अपर केस और लोअर केस में अक्षरों और प्रतीकों की संख्या बनाता है। आपने देखा होगा अपर केस का मतलब क्या है ऊपर और लोअर केस का मतलब क्या है नीचे, या शिफ्ट आप दबा दोगे तो बड़ा छोटा ऐसे ही हो जाता है। जब कंप्यूटर चालू होता है तो बूटिंग प्रक्रिया क्या कहलाती है? पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। क्या कहलाता है? POST, power on self test. Exam में ये लिखा हुआ आता है कि पोस्ट का क्या मतलब है या क्या काम करता है, तो ये बोलता है जब कंप्यूटर चालू होता है तब बूटिंग प्रक्रिया कहलाती है पोस्ट। अंतिम उपयोगकर्ता द्वारा अक्सर उपयोग किए जाने वाले सॉफ्टवेयर को क्या कहा जाता है? इसको कहते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एक प्रिंटर की आउटपुट गुणवत्ता की माप की इकाई क्या कहलाती है? डॉट प्रति वर्ग इंच। एक प्रिंटर की आउटपुट गुणवत्ता की माप, यदि देखिए मैं आपको एक छोटा सा यहाँ पर एक बात बताऊं, यदि आपको प्रिंटर की गुणवत्ता की माप करनी है तो आप क्या देखेंगे? डॉट प्रति वर्ग इंच आप इसे चेक करेंगे। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर की स्विचिंग डिवाइस क्या है? वी, देखिए वी एल एस आई, क्या मतलब होता है इसका? वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। ठीक है, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, ये पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर की स्विचिंग डिवाइस है।
यूनिट के I P S का उपयोग किसकी गति को मापने के लिए किया जाता है? तो जो कीप्स है ये प्रोसेसर की गति को मापने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। किप्स का प्रयोग प्रोसेसर की गति को मापने के लिए किया जाता है। डोस क्या है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, डोस है, ठीक है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। कंप्यूटर में मुख्य रूप से जॉयस्टिक का प्रयोग, ठीक है, जॉयस्टिक, देखिए मैं आपको अभी बोल रहा था जॉयस्टिक का प्रयोग किसके लिए, गेम खेलने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, और ये एक इनपुट डिवाइस है। अब जॉयस्टिक बाहर रखी हुई होती है और आप इससे गेम खेलते हैं तो आपके कंप्यूटर में गेम चलता है, इसको क्या कहा जाता है, इनपुट डिवाइस है, और ये क्या है, गेमिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है। 1999 में मेलिसा वायरस एक व्यापक रूप से प्रचलित था। तो ये क्या था, मेलिसा, मेलिसा एक ईमेल का वायरस था। आपसे पूछा जा सकता है कि मेलिसा क्या है, तो आप क्या कहेंगे, यह एक वायरस है। कंप्यूटर को रिबूट करने के लिए कौन सा कमांड दिया जाता है? तो कंट्रोल ऑल्ट प्लस डेल, ठीक है, कंट्रोल ऑल्ट प्लस डेल यानी कि डिलीट, ये कमांड दिया जाता है कंप्यूटर को रिबूट करने के लिए। प्रोग्राम में त्रुटि सुधार को क्या कहते हैं? इसे बोलते हैं डिबगिंग, ठीक है, जो कंप्यूटर है उसमें प्रोग्राम सुधार को कहा जाता है डिबगिंग। बीसीडी क्या है? B C D binary code decimal, ठीक है, ये बाइनरी कोड डेसिमल है बीसीडी का मतलब। किस प्रकार का वायरस कंप्यूटर होस्ट का उपयोग खुद को पुनः उत्पन्न करने के लिए करता है? तो इसका क्या आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा वर्म। वर्म मैंने आपको पहले बताया था वायरस होता है। S M T P, F T P, D N S क्या है? तो ये लेयर एप्लीकेशन होती है, ठीक है। देखिए S M T P simple mail transfer protocol, F T P file transfer protocol, और जो डी एन एस है इसका इस्तेमाल क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, ये मुझे आप बताएंगे, कमेंट करिए फटाफट, ठीक है दोस्तों। मैं भी देखना चाहूँगा कि मेरे जो व्यूवर्स हैं वो कंप्यूटर कितना जानते हैं, तो मुझे आप कमेंट करके जरूर बताएं, मुझे खुशी भी होगी कि भाई हमारे जो व्यूवर्स हैं उन्होंने हमें कमेंट किया है। पूरे डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट करने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? देखिए पूरा ही डॉक्यूमेंट आपको सिलेक्ट करना है तो कंट्रोल प्लस ए कर लीजिए आप, ठीक है। ए का मतलब होता है ऑल, और कंट्रोल ये शिफ्ट है, ये क्या है, कंट्रोल के साथ आप ए दबाएंगे तो पूरा का पूरा जो आपका डॉक्यूमेंट है वह सिलेक्ट हो जाएगा। कोबोल किसका संक्षिप्त रूप है? कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, ठीक है, जो कोबोल है वह कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज का एक संक्षिप्त रूप है। एक ओएस की एक समय में एक से अधिक एप्लीकेशन चलाने की क्षमता को क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग का मतलब है कि बहुत सारे काम को जब एक एक साथ किया जाता है तो उसको मल्टीटास्किंग कहा जाता है। सेव एज बॉक्स प्रदर्शित करने की फंक्शन की क्या है? तो ये क्या है, एफ ट्वेल्व। आपने कोई फंक्शन सेव किया, उसके बाद आप उसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं, चेंज, और इसके बाद आप इसे बदलाव करेंगे तो फिर आप इसे सेव एज करेंगे, समझे बात को। इसके बाद फिर क्या करेंगे, आप इसे सेव एज करेंगे। तो इसकी फंक्शन कीज क्या होती है, एफ ट्वेल्व। एन ओ एस का पूर्ण रूप क्या है? N O S network operating system, इसका पूर्ण रूप है एन ओ एस। कोई ऐसी चीज जो निर्देशों को आसानी से समझ लेती है वह क्या है, एनालॉग डेटा। कोई ऐसी चीज जो निर्देशों को आसानी से समझ लेती है वह क्या कहलाती है, एनालॉग डेटा। एक मॉडेम किससे जुड़ा है? तो मॉडेम टेलीफोन लाइन से जुड़ा हुआ होता है।
चलिए हमारे लास्ट के तीन प्रश्न बचे हैं, इन्हें देख लेते हैं। मॉनिटर का रिफ्रेश रेट किससे मापा जाता है? तो ये मापा जाता है हेटर्स से। जो रिफ्रेश रेट है उसे हेटर्स से मापते हैं। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर का मुख्य घटक क्या था? वैक्यूम ट्यूब। जो पहली पीढ़ी थी उसमें वैक्यूम ट्यूब का इस्तेमाल किया जाता था। जो तीसरी पीढ़ी थी उसमें हम ट्रांजिस्टर क्या बोलते हैं उसको, आईसी चिप का इस्तेमाल करते थे। कंप्यूटर माउस के जनक का नाम क्या है? डगलस एंजेलबर्ट। ये डगलस एंजेलबर्ट है जो कंप्यूटर माउस के जनक माने जाते हैं। तो दोस्तों इससे आगे की जो वीडियो थी, वीडियो फिर हमारी लंबी हो जाएगी, चूंकि नया चैनल है इसलिए ज़्यादा लंबी वीडियो हम अपलोड नहीं कर सकते हैं, तो हम छोटी वीडियो बनाते हैं। बाकी के जो प्रश्न बचे हैं आपके, तो 200-300 प्रश्न और हैं जो महत्वपूर्ण है आपके कंप्यूटर के, वो हम कभी कभी बीच बीच में एक ही हफ्ते में ही एक वीडियो और आपको अपलोड कर देंगे। इसके साथ में हमारी जो अलग वीडियोज़ हैं, जैसे पॉलिटी की वीडियो है, हिस्ट्री की वीडियोज़ हैं, जियोग्राफी की वीडियोज़ हैं, वो चल रही हैं दोस्तों, आप उन्हें प्ले लिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं इतना ही कहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी ऑन जरूर कर लीजिए, बिल्कुल निःशुल्क है, ठीक है। आप सब्सक्राइब करोगे, बेल आइकन को ऑन कर लोगे, साथ में हमें कमेंट करोगे, लाइक करोगे, तो हमें विश्वास सा बढ़ता है, हमारा उत्साह बढ़ता है कि हाँ व्यूवर्स हमें देख रहे हैं, ठीक है, हमारी वीडियो को देखना चाहते हैं। तो दोस्तों एक लाइक की हम उम्मीद करते हैं आपसे, एक लाइक जरूर करें। इसी के साथ अपनी वीडियो को आज हम यहीं रोकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, और बहुत बहुत आपका धन्यवाद हमें सपोर्ट करने के लिए।